वर्ल्ड कप में साधारण प्रदर्शन और बढ़ती उम्र के बावजूद पुर्तगाल के स्टार फुटबॉलर रोनाल्डो की मांग नहीं घटी है। मैनचेस्टर यूनाइटेड क्लब से बाहर किए जाने के बाद अब रोनाल्डो पहली बार यूरोप से बाहर निकलकर सऊदी अरब में फुटबॉल क्लब अल नासर से जुड़ गए हैं। इसे मध्य पूर्व के फुटबॉल के लिए बड़ी घटना माना जा रहा है। अल नासर ने पाँच बार के बैनल डी ओर विजेता रोनाल्डो की तस्वीर सोशल मीडिया पर जारी कर दी है, जिसमें वह टीम की जर्सी पकड़े हुए हैं। रोनाल्डो ने इस क्लब के साथ जून 2025 तक करार किया है। क्लब ने कहा, इस करार से न सिर्फ क्लब को अच्छी सफलताएँ हासिल करने की प्रेरणा मिलेगी, बल्कि इससे हमारी लीग, हमारे देश और भविष्य की पीढ़ियों को सर्वश्रेष्ठ करने की प्रेरणा मिलेगी। इस सैंतीस वर्षीय फुटबॉल स्टार का यह करियर का अंतिम करार हो सकता है, जिसके लिए उन्हें मोटी धनराशि मिलेगी। मीडिया रिपोर्ट के अनुसार पुर्तगाल का यह स्टार इस करार से प्रतिवर्ष 200 मिलियन यूरो की कमाई कर सकता है, जिससे वह फुटबॉल के इतिहास में सर्वाधिक भुगतान पाने वाला खिलाड़ी बन जाएगा। रोनाल्डो ने एक बयान में कहा कि वह एक अलग देश में नई फुटबॉल लीग का अनुभव हासिल करने के लिए उत्सुक हैं। आइए जानते हैं फुटबॉल इतिहास के पाँच सबसे बड़े करार। रोनाल्डो अल नासर 1775 करोड़ रुपए, किलियन एम्बाप्पे पीएसजी एक हज़ार उनसठ करोड़ रुपए, लियोनेल मेसी पीएसजी 918 करोड़ रुपए, रोनाल्डो मैनचेस्टर यूनाइटेड 827 करोड़ रुपए, नेमार पीएसजी 719 करोड़ रुपए। रोनाल्डो मैनचेस्टर यूनाइटेड के साथ थे तब वह प्रति हफ्ते करीब पाँच करोड़ रुपए कमा रहे थे। वहीं अब हर हफ्ते करीब चौंतीस करोड़ रुपए से ज़्यादा की कमाई करेंगे। रोनाल्डो को कुछ महीने पहले सऊदी अरब ने फुटबॉल क्लब अल हिलाल ने करीब तीन हज़ार करोड़ रुपए की डील के साथ जुड़ने का प्रस्ताव दिया था, लेकिन तब रोनाल्डो ने इस प्रस्ताव को ठुकरा दिया था और मैनचेस्टर यूनाइटेड के साथ जुड़े रहने का दावा किया था।